Hello students, welcome to wifi 2.0। Once again welcome you all in the SSC special class, जहां पे रोज साढ़े चार बजे हम जुड़ते हैं आपके साथ to discuss some interesting questions, some interesting techniques और सम इंटरेस्टिंग पार्ट्स जिसमें कि आपके एग्जामिनेशन की तैयारी अच्छे से हो जाए। और अभी अगर हम बात करें तो आने वाले महीनों में जिन एग्जामिनेशंस को आप फोकस कर रहे हो या जिन एग्जामिनेशंस की आप तैयारी कर रहे हो वो है बेसिकली आपका CGL, CHSL और स्टेनो, है ना। तो SSC के ये तीनों के तीनों एग्जामिनेशंस बहुत ज़रूरी हैं। तो हर एक सेशन को फॉलो करो, सेशन देखो, पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व करो साइड बाय साइड और फिर बस अपने एग्जाम की तैयारी करते रहो। Reasoning या जनरल इंटेलिजेंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको कहीं भी कुछ भी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो बस रेगुलर हमारे सेशंस देखते रहिए, रेगुलर हमारे सेशंस को पढ़ते रहिए और वहां से ही सारी की सारी चीज़ें जो है वो आराम से कवर अप होती जाएंगी। तो चलो इसी बात पे वीडियो लिंक शेयर कर दो जरा अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि अब क्लास शुरू हो चुकी है। क्लास शुरू होने के साथ साथ आप और आपके फ्रेंड्स की कनेक्टिविटी इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आज फिर से हम लोग mathematical operation बेस्ड क्वेश्चंस करने वाले हैं। और mathematical operation बेस्ड क्वेश्चंस की अगर बात करें तो ये वो क्वेश्चंस हैं बेसिकली जिसमें कि हम बॉडमास रूल या तो फिर ये कह लो कि आप सीधे सीधे से आगे पीछे करके साइंस को, सिंबल्स को चेंज करके क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो। तो चलो फिर फटाफट आगे बढ़ते हैं, मूव ऑन करते हैं क्वेश्चंस की तरफ ही। जिस जिसकी पहली क्लास है, जो आज पहली बार इस वीडियो को देख रहा है, प्लेलिस्ट में आ, बाकी सारे के सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, जो प्लेलिस्ट लिंक आपको मिल जाएगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके अलावा आप अब डेली बेसिस पे हमारे साथ इन सेशंस में अपनी कनेक्टिविटी बनाने की हैबिट आप बना लो, ठीक है। सबसे पहले हम लोग Unacademy का सब्सक्रिप्शन प्रोसेस देखेंगे। इसीलिए देखेंगे क्योंकि यार wifi 2.0 is a part of Unacademy. तो जैसे क्लासेस रेगुलरली यूट्यूब पे चलती हैं वैसे ही क्लासेस आपकी Unacademy पर भी चलती हैं। Unacademy को सब्सक्राइब करने के लिए किसी भी कोर्स पे आप क्लिक करेंगे, एनी कोर्स पे, ठीक है, किसी भी कोर्स पे जब आप क्लिक करेंगे तो कोर्स पे क्लिक करते ही ड्यूरेशन का पेज ओपन हो जाएगा। अब इसमें से आपने ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है वन मंथ की, थ्री मंथ की, सिक्स मंथ की, ट्वेल्व मंथ की और ट्वेंटी फोर मंथ्स की। जो भी आपने सोचा है कि जितने में आप अपना पूरा प्रिपरेशन कर सकते हो उतना ड्यूरेशन सेलेक्ट करना। ड्यूरेशन सेलेक्ट करने के बाद इसी पेज पे कोड अप्लाई करना है एस एम एस टेन और फिर प्रोसीड टू पे कर देना है। बेनिफिट सब्सक्रिप्शन के अदर सब्जेक्ट्स की क्लासेस जिसमें आपका maths, GS, English, current affairs सब आ जाता है, और अदर एजुकेटर्स की एक्सेस, दैट मीन्स आप सिर्फ हमारी क्लासेस ही नहीं बाकी सारे के सारे एजुकेटर्स जितने भी अवेलेबल हैं वो सब आप अटेंड कर सकते हो, ठीक है। तो यार एक बात हम कहें, हम्म, मनोहर दवे से, मनोहर दवे के कमेंट्स हम देख पा रहे हैं। तो यार देखो एक बात है, अगर आपको हमारी बातें या कमेंट बॉक्स में किसी की बातें बकवास लग रही हैं जैसा कि आपने लिखा है, तो यू आर फ्री यार। आपको किसने बोला है सेशन में कंटिन्यू करो, किसने बोला है कि कमेंट्स में आप अपनी कंटिन्यूटी बनाए रखो। बट इस तरीके से do not distract students, do not distract the candidates जो यहाँ पे जुड़े हुए हैं। एंड हम लोगों को मत बाय वो किया करो आप लोग उस तरफ फोर्स कि आपको हम यहाँ से फिर कमेंट बॉक्स से रिमूव कर दें, ठीक है। अगर आपका पर्सनल किसी के साथ कॉन्वर्सेशन चल रहा है तो प्लीज स्टॉप। अब क्योंकि क्लास शुरू हो चुकी है और अब हम लोग क्वेश्चंस की तरफ बढ़ रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि एग्जामिनेशन में reasoning के लिए अलग से पढ़ाई करने बैठोगे अच्छा नहीं लगता, because reasoning is a subject जिसमें आपका सिर्फ और सिर्फ मेंटल एक्सरसाइज होना चाहिए, मेंटली आपसे क्वेश्चंस करते बनने चाहिए। तो अलग से टाइम इन्वेस्ट करोगे reasoning की पढ़ाई करने के लिए, इट्स जस्ट नॉट रिक्वायर्ड। तो इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पे अपनी कनेक्टिविटी को रखा है आपने तो उसको मेंटेन करो, नहीं तो don't watch the class, don't solve questions, but don't disturb the students. Done. चलो अब आगे यहाँ पे स्केड्यूल है यार, स्केड्यूल Unacademy का साढ़े सात बजे सुबह बैंक की फ्री स्पेशल क्लास, रात में नौ बजे SSC की फ्री स्पेशल क्लास। आज नहीं है ये दोनों क्लासेस, ये दोनों क्लासेस कल होंगी, ठीक है, टुमारो। वैसे ये रेगुलर बेसिस पे होती है, लेकिन जिस दिन क्लास नहीं होती है हम उसके पहले आपको इन्फॉर्म कर देते हैं। तो आज नहीं है क्लासेस, पर कल होंगी ये दोनों के दोनों क्लासेस, सुबह साढ़े सात बजे वाली भी और रात में नौ बजे वाली भी। बट साढ़े बारह बजे वाली CHSL की क्लास एज इट इज चल रही है, जो कि चलेगी पच्चीस दिनों तक लगातार, without Sunday, without holiday, without anything. ninety minutes का ये पूरा लेक्चर होता है जिसमें हम डेढ़ घंटे में टॉपिक डिस्कशन, क्वेश्चन सब कुछ करते हैं। तो Unacademy सब्सक्रिप्शन का ये बेनिफिट है। एक महीने का भी अगर आप सब्सक्राइब करते हो ना तो आप आराम से ये पच्चीस दिन का कोर्स कर पाओगे। बाकी यूट्यूब का स्केड्यूल ये है ही आपके सामने। और जैसा कि आपको पता है कि कल सैटरडे है, तो कल वाईफाई स्टूडियोज पे भी आपको शाम को सात बजे एक लाइव सेशन मिलेगा और 2.0 पे तो एज इट इज मिलेगा ही मिलेगा, ठीक। तो चलो फिर क्या कहते हो, क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करें, है ना। I guess you all are ready to solve the questions और क्वेश्चंस करने हैं, क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करने हैं। थर्टी सेकेंड्स का टाइम लगता है कम है, तो ये समझ के चलना कि एग्जाम में बहुत ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करना reasoning के सेक्शन में, reasoning के क्वेश्चंस में बाकी सेक्शंस को कहीं ना कहीं हैम्पर करवाता है। तो मैक्सिमम थर्टी सेकेंड्स आपका अटेम्प्ट स्ट्रक्चर होना चाहिए, ठीक है। Very good evening guys, once again very very good evening. चलो तो फिर अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चंस की तरफ and let's see the very first question. Thirty seconds started.
चलो टाइम अप हो गया है। आ, क्लास का कुछ स्केड्यूल समझ नहीं आ रहा है सलोनी। तो यार देखो, आपको सबसे पहले तो आप ये डिसाइड करो आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, फिर उसके बाद आप ये देखो कि आपके उस सब्जेक्ट की क्लास कब होती है, ठीक है, और उस सब्जेक्ट की क्लास जब होती है तब आप उसको अटेंड कर लो, बस स्केड्यूल क्लियर हो जाएगा। अपने हिसाब से क्लासेस करो, ना कि क्लासेस के हिसाब से खुद का पढ़ाई स्केड्यूल बनाओ, ठीक है। चलो अब देखें यहाँ पे plus means minus, into means divide, divide means plus, minus means multiply. तो फिर प्लस का माइनस, इंटू का डिवाइड, डिवाइड का प्लस, तो माइनस का मल्टीप्लाई, तब हमें इस इक्वेशन को ब्रेक करना है। 138 into three minus five plus nineteen divide thirty five. तो 138 इंटू, इंटू का मतलब क्या हुआ आपका, डिवाइडेड बाय थ्री। फिर इसके बाद माइनस, तो माइनस का मतलब हो गया आपका मल्टीप्लाई बाय फाइव, प्लस का मतलब हो गया माइनस नाइनटीन और डिवाइड का मतलब हो गया प्लस थर्टी फाइव। डन। तो अब इसको सॉल्व करना है, तो ये कितने टाइम्स हो जाएगा हमारा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, then three six ज़ा eighteen, forty six into five minus nineteen plus thirty five. BODMAS का मतलब होता है पहले डिवाइड करेंगे, फिर मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ऐड करेंगे और फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो फोर्टी सिक्स इंटू फाइव कितना हो गया, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव फोर ज़ा twenty, two thirty minus nineteen plus thirty five. तो अब ये ऑब्वियस सी बात है, टू थर्टी प्लस कर दो, थर्टी फाइव में से नाइनटीन अब सब्ट्रैक्ट कर दोगे तब आंसर आ जाएगा आपका, ये टू थर्टी है, ठीक है। थर्टी फाइव में से नाइनटीन क्यों सब्ट्रैक्ट करेंगे ये तो आप समझ गए, माइनस प्लस का कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। डन। तो ये हो गया, तो two forty six option number A is the right answer. Very well. चलो तो लेट्स सी द, ना ना संदीप नोट करने में थर्टी सेकेंड्स लग गए, तो यार देखो सीधा सीधा सा है, पूरा का पूरा क्वेश्चन नोट मत करो, पढ़ो सिर्फ इतना, प्लस का माइनस, इंटू का डिवाइड, डिवाइड का प्लस, माइनस का इंटू, तब फिर 138 इंटू है तो इसको बस वहीं के वहीं करते चलो, तो इस हिसाब से थोड़ा सा ना स्पीड बनेगा आपका, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर टू, थर्टी सेकेंड्स। अब देखो धीरज की अलग डिमांड, हिंदी में बोलें तो हम कौन सी भाषा बोल रहे हैं भाई अभी?
चलो टाइम अप हो गया। अब बताओ six star three star eight star three, तो four star five star six star seven, very simple simple simple, three two seven two, very good. क्योंकि ये देखो ये क्या हो रहा है यहाँ पे, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है ये। सिक्स थ्री जा एटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, मल्टीप्लाई हो रहा है ये, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, सिक्स सेवन जा forty two, so eight four जा थर्टी टू एंड नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो three two seven two is the right answer. Done. चलो फिर question number three, thirty seconds. Hmm, time up हो गया। अब बताओ which two signs should be interchanged in the following equation to make it correct. अब 132 इंटू 11 मतलब हमें साइंस रिप्लेस करने हैं। देखो इन क्वेश्चंस को करने का एक बेस्टेस्ट और इजीएस्ट वे पता है क्या है? इजीएस्ट वे और बेस्टेस्ट वे ये है इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का कि आप मल्टीप्लाई और डिवाइड इन दो साइंस को वैल्यू दो, मल्टीप्लाई को और डिवाइड को, क्योंकि जब आप मल्टीप्लाई और डिवाइड को लेके चलोगे ना तभी कहीं ना कहीं आप बाकी सारी चीजों को कन्वर्ट कर पाओगे। प्लस माइनस चेंज करने का कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा 132 इंटू इलेवन है, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, इंटू की जगह डिवाइड, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई करके देखते हैं। 132 divided by 11 plus eight as it is रहेगा, माइनस फोर एज इट इज रहेगा, डिवाइडेड बाय 12 है तो डिवाइडेड बाय 12 क्या हो जाएगा हमारा मल्टीप्लाई, है ना, क्योंकि हमने मल्टीप्लाई और डिवाइड के साइन को चेंज कर दिया। डन। तो अब ये हो गया कितना, इलेवन वन जा एंड इलेवन ट्वेल्व जा, तो ट्वेल्व टाइम्स ये हो गया, प्लस एट माइनस इसको अब मल्टीप्लाई कर दो फोर इंटू ट्वेल्व। अब फोर इंटू ट्वेल्व क्या हो गया ये हमारा फोर्टी एट, तो ये हो गया twenty minus forty eight, so yes minus twenty eight होता है। So option number two is the right answer. Done. चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्टी सेकेंड्स।
चलो टाइम अप हो गया है, अब बताओ। हम्म, ग्रेटर का मतलब मल्टीप्लाई है, लेसर का मतलब प्लस है, डिवाइड का मतलब माइनस है, प्लस का मतलब डिवाइड है। तब फिर हमें 20 प्लस 5, लेसर 6, ग्रेटर 4, डिवाइड 8 को सॉल्व करना है। ठीक है, तो अब साइन की जगह रखते चलो, तो 20 प्लस 5 का मतलब क्या हुआ हमारा, 20 डिवाइड 5 है ना, ये हो गया 20 डिवाइडेड बाय 5। लेसर का मतलब होता है प्लस, तो प्लस 6, ग्रेटर का मतलब होता है मल्टीप्लाई 4, डिवाइड का मतलब होता है माइनस 8। अब बताओ, तो पहले हम डिवाइड करेंगे, ऑब्वियस सी बात है, तो ये चला जाएगा आपका 4 टाइम्स, यहाँ पे प्लस करो, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर कर दो, साइड में 8 कर दो, तो ये हो गया हमारा कितना, 28 माइनस 8। तो ऑब्वियस सी बात है नन ऑफ दीज या इनमें से कोई नहीं विल बी द आंसर। ठीक है, क्योंकि 20 आ रहा है और 20 हमारे पास ऑप्शन में नहीं है। Done. Next question, 30 seconds. Nishi, lesser plus कैसे हुआ? ऊपर इंस्ट्रक्शन पढ़ो बेटा, ऊपर इंस्ट्रक्शन में दिया हुआ है कि ग्रेटर का मतलब मल्टीप्लाई, लेसर का मतलब प्लस। चलो टाइम अप। अब बताओ, H is a sign of plus, Q is a sign of minus, A is sign of multiply, T is sign of divide. Then what will be the value of H का संकेत प्लस है, Q का माइनस है, A का मल्टीप्लाई है, T का डिवाइड है। तो बस फिर क्या करना है हमें, फोर ए टेन मतलब 4 मल्टीप्लाई बाय 10, H का मतलब हो गया प्लस 42, T का मतलब हो गया डिवाइडेड बाय 2 और Q का मतलब हो गया माइनस एट। तो ये कितना हो गया हमारा 40 प्लस इसको डिवाइड कर दो, टू टू ज़ा टू वन ज़ा माइनस एट, तो ये हो गया हमारा 61 माइनस एट। सो यस, आंसर आ जाएगा अब आपका कितना आ गया, 61 minus eight, that means 53। Done, option number A. चलो फिर सिक्स्थ क्वेश्चन, 30 सेकेंड्स।
हम्म, चलो टाइम अप। अब बताओ, प्लस का मतलब हो गया माइनस, माइनस का मतलब हो गया मल्टीप्लाई, डिवाइड का मतलब हो गया प्लस, इंटू का मतलब हो गया डिवाइड। सो 25 इंटू, तो इंटू का मतलब हो गया डिवाइड बाय 5, डिवाइड का मतलब हो गया प्लस, तो प्लस 8, माइनस का मतलब हो गया मल्टीप्लाई 4, प्लस का मतलब हो गया माइनस 7, फाइव फाइव ज़ा प्लस एट फोर ज़ा थर्टी टू माइनस सेवन, तो ये कितना हो गया हमारा 37 minus 7, option number D 30। Done. चलो फिर सेवेंथ क्वेश्चन, 30 सेकेंड्स। अजय, फॉरेस्ट गार्ड की स्पेसिफिक अलग से तो क-, क्लास नहीं है, लेकिन आप उसका सिलेबस मैच करो, यही सारा कुछ उसमें भी पूछा जाता है। चलो टाइम अप। अब बताओ, divide stands for addition, multiply stands for subtraction, minus stands for division, plus for multiplication. तो फिर 4 डिवाइड 6 प्लस 30 माइनस 5 इंटू 8 है, तो 4 डिवाइड 6 मतलब 4 प्लस 6 प्लस 30 मतलब क्या हुआ यहाँ पे, मल्टीप्लाई बाय 30 माइनस 5, तो माइनस का मतलब हो गया डिवाइड बाय 5 और इंटू 8, तो इंटू का मतलब हो गया माइनस 8। तब क्या करोगे, पहले ऑब्वियसली डिवाइड करोगे, तो 4 प्लस 6 इंटू फाइव सिक्स ज़ा थर्टी माइनस एट, अब मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 प्लस सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स माइनस एट, अब प्लस करेंगे तो ये हो गया हमारा 40 minus eight, that means 32, option number C. ये है आपका बॉडमस मेथड कि आपको वन बाय वन करना है, पहले डिवाइड फिर मल्टीप्लाई फिर ऐड फिर subtract. Done. Next question, 30 seconds.
चलो टाइम अप। अब बताओ, minus means plus, plus means minus, into means divide, divide means multiply. तब फिर seven minus eight divide by five into two plus four, very simple. तो ये क्या हो गया हमारा सेवन प्लस एट, डिवाइड का मतलब मल्टीप्लाई बाय फाइव, मल्टीप्लाई का मतलब डिवाइड बाय टू और प्लस का मतलब माइनस फोर। तब क्या करोगे, सेवन प्लस एट इंटू, अब ऑब्वियस सी बात है यार यहाँ पे तो अब ये फाइव डिवाइडेड बाय टू होगा नहीं, हम्म, तो हम इसको इस तरीके से कर सकते हैं, seven plus eight into five upon two minus four. अब चाहे इसको आप काट सकते हो, ये टू से फोर टाइम्स चला जाएगा, तब कितना हो गया ये सेवन प्लस फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी माइनस फोर, तो ये हो गया twenty seven minus four, that means twenty three, option number C. BODMAS पूछा किसी ने तो देखो बॉडमास क्या होता है। बी का मतलब हो गया ब्रैकेट, डी का मतलब हो गया डिवीजन, एम का मतलब हो गया मल्टीप्लिकेशन, ए का मतलब एडिशन और एस का मतलब सब्ट्रैक्शन। ठीक, चलो फिर नाइन्थ क्वेश्चन, थर्टी सेकेंड्स। चलो टाइम अप, बताओ। यस सिंपल है। अब देखो कंफ्यूजन है यहाँ पे कुछ आंसर्स में, बट होना नहीं चाहिए। देखो हो क्या रहा है यहाँ पे, फाइव फोर सेवन टू का फिफ्टी सिक्स है, मतलब five plus four plus seven plus two. अब इन सबको जब आपने ऐड किया तो ऐड करके कितना मिला देखो, पाँच चार नौ दस सोलह सत्रह अट्ठारह प्लस, अब फाइव इंटू टू कर दो प्लस फोर इंटू सेवन कर दो, तो ये कितना हो गया हमारा eighteen plus ten plus twenty eight हो गया ना, ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट ये हो गया आपका फिफ्टी सिक्स। समझ में आया क्या किया? बोलो बोलो। पहले हम बता रहे हैं ना, पहले सबको ऐड किया, फिर ऐड करने के बाद पहले नंबर को लास्ट वाले नंबर से मल्टीप्लाई किया और दूसरे नंबर को तीसरे वाले नंबर से मल्टीप्लाई किया, फिर सबको ऐड कर दिया। समझ गए आप? अगले में भी देखो यही हो रहा है, six plus three plus four plus two, तो ये कितना हो गया हमारा छः चार दस और तीन तेरह और दो पंद्रह, plus six into two plus three into four. अब आया तो अब कितना हो जाएगा ये fifteen plus twelve plus twelve, तो पंद्रह प्लस चौबीस करना है, तो दैट मीन्स कितना हो जाएगा ये हमारा फोर्टी थर्टी नाइन, ठीक है, तो थर्टी नाइन हो गया यहाँ पे। तो अब नाइन टू थ्री सिक्स के साथ यही सिक्स करोगे तो option number C eighty, good. Nine two three six, तो nine plus two plus three plus six, तो कितना हो गया ये हमारा twenty plus nine into six plus two into three, तो twenty plus fifty four plus six, so that means eighty, option number C. Done. चलो one more question, thirty seconds. ये तो बहुत आसान है। चलो टाइम अप। अब बताओ, अब इसमें तो कुछ नहीं करना है। हम्म वन फोर्टी फाइव आंसर हो जाएगा, जस्ट आपने पलट दिया है और कुछ नहीं। हम्म नाइन सिक्सटी टू तो two sixty nine, eight sixty five तो five sixty eight, so five forty one मतलब वन फोर्टी फाइव।
ठीक है, इतने सिंपल, यस, CHSL में इतने ही सिंपल क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, एग्जाम में यही चीज क्लिक नहीं करती, लगता है कि यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा होगा, स्क्वायर हो रहा होगा, इंटू हो रहा होगा, डिवाइड हो रहा होगा, है ना। तो वो एग्जाम प्रेशर, एग्जाम स्ट्रेस कई बार 20% क्वेश्चन को डिफिकल्ट बना देता है। चलो तो फिर ये हो गए हमारे आज के 10 क्वेश्चंस और कंप्लीटेड। दैट मीन्स अगर आप देखो तो पिछले 3 दिनों के मिला के हम लोगों ने mathematical operation के 30 क्वेश्चंस किए हैं। अब ये सारे 30 क्वेश्चंस आप सॉल्व कर लो, आपके आने वाले CHSL के एग्जाम, CGL के एग्जामिनेशंस में आप प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। डन। बाकी क्लासेस की टाइमिंग एक बार फिर से देख लो। सुबह 7:30 बजे बैंक की फ्री स्पेशल क्लास, रात में 9 बजे ssc की फ्री स्पेशल क्लास, ये दोनों ही क्लासेस कल होने वाली हैं, टुमारो। और 12:30 बजे ssc के CHSL का टारगेट कोर्स ऑलरेडी हमने स्टार्ट कर दिया है 6 जनवरी से। 25 दिन का कोर्स है ये, 25 क्लासेस हैं जिसमें 5 क्विजेस हैं, 5 डाउट क्लियरिंग सेशन हैं, 90 मिनट्स का पूरा लेक्चर होता है। तो this is very much important, आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हो। ठीक है, बाकी यूट्यूब का स्केड्यूल से तो आप फेमिलियर हो ही। तो चलो फिर, सेशन पसंद आया है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कल सैटरडे को फिर जुड़ेंगे हमारे साथ 4:30 PM पे। डन। एंड 4:30 PM पे wifistudy 2.0 पे और 7 बजे शाम को वाईफाई स्टूडियोज पे। ठीक है, तो सी यू ऑल टुमारो। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।